स्वागत है आप सभी के हमारे sajir bike guru चैनल में आने के लिए धन्यवाद। दोस्तों, मेरा नाम है सजीरुद्दीन और आप देख रहे हैं sajir bike guru. तो चलिए कुछ नया सीख लेते हैं। दोस्तों, आज छोटा सा एक वीडियो लाया हूँ, जो आप अगर नया नया मैकेनिक हो तो ये वीडियो उनके लिए है, बहुत ही काम आएगा, क्योंकि छोटे मोटे चीज़ जो होती है क्रिटिकल चीज़, वही बहुत महत्वपूर्ण होता है और बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इस डियाग्राम ने मैंने बनाया एक हॉर्न को किस तरह से वर्क करे। जैसे कि ये हॉर्न होता है, ये हॉर्न किस तरह से चलता है और इसमें वोल्ट कैसे आता है और ग्राउंड कैसे आता है और ये बजता है। तो बाइक जब कोई शॉप पे आता है, हॉर्न बोलता है नहीं बज रहा है, तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना चाहिए, इसलिए मैंने छोटा सा वीडियो बनाया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों, यह है बैटरी और यह है फ्यूज बॉक्स और यह है ग्राउंड, ठीक है। यह आर्थिंग और यह है फ्यूज बॉक्स, ये 12 वोल्ट चल जाता है डायरेक्ट इग्निशन स्विच पर। इग्निशन स्विच जब हम ऑन करते हैं तो इस वायर पे वोल्ट आता है, जैसे कि ये रेड वाला जो वायर है, काफ़ी सारे बाइक पे अलग-अलग की तरह कलर होता है। मैं आपको बता देता हूँ कुछ बाइक का सैंपल। तो जैसे कि टीवीएस बाइक में होता है ऑरेंज कलर वोल्ट, या यामा में होता है जैसे मिट्टी कलर होता है, और हीरो, हीरो होंडा में ब्लैक कलर का चाबी इग्निशन ऑन करने के बाद। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि इग्निशन ऑन किया करने के बाद, जैसे कि ये बैटरी पर वोल्ट आता है इग्निशन स्विच पर। जब हम इग्निशन ऑन करते हैं तो इस वायर पर वोल्ट आता है, आने के बाद ये चल जाता है काफ़ी सारी जगह पर, जैसे कि सेल्फ स्टार्ट स्विच हो, ब्रेक स्विच हो, मीटर कंसोल हो, पार्किंग लाइट हो, हर कोई जगह पे ये वोल्ट चल जाता है। तो उस तरह से ये एक हॉर्न का जो स्विच होता है, पुश स्विच, जब हम यहाँ दबाते हैं तो हॉर्न बजते हैं, इस स्विच पे भी वोल्ट जाता है। दोस्तों ये किस लिए जाता है, जब इग्निशन ऑन किए यहाँ से यहाँ वोल्ट गया, जब हम पुश करेंगे तो इस वायर पे वोल्ट आएगा, इस वायर पे वोल्ट आने के बाद ये हॉर्न पे चल जाएगा। तो वोल्ट यहाँ से मिल गया, अब ग्राउंड कहाँ से लूँ। तो दोस्तों हर कोई बाइक में अभी जितना भी बाइक आ रहा है उसका ग्राउंड फिटिंग होता है। जैसे कि ये मेरा चाचिस है और ये बैटरी का नेगेटिव, तो ये डायरेक्ट यहीं से लाइन इसे मिलता रहता है। इग्निशन ऑन बंद करने के बाद भी यहाँ से ये ग्राउंड ऑटोमेटिक पा रहता है, लेकिन वोल्ट हम लोग पुशिंग करते हैं। तो इग्निशन ऑन करने के बाद यहाँ वोल्ट डायरेक्ट आ जाता है, ये जो हॉर्न का स्विच होता है उसके बाद हम जब पुश करते हैं तो यहाँ वोल्ट आसानी से आ जाता है, आसानी के बाद हॉर्न पे चल जाता है। तो ग्राउंड और वोल्ट दोनों जाने से बाद ही यह डाइवोट खेलता है और हॉर्न बजता है। तो जब आपका हॉर्न नहीं बजता है तो आपको क्या चेक करना पड़ेगा दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ।
जैसे कि ये दोनों वायर है, दोनों क्लिप है हॉर्न का, यहाँ Multimeter लगा के आप चेक करो बारह वोल्ट आ रही है कि नहीं हॉर्न दबाने के बाद। अगर आ रही है तो एक हॉर्न का पीछे ट्यूनिंग एडजस्ट नट होता है, उसे आप ढीला करो या टाइट करो। अगर कहीं भी नहीं आ रहा है तो हॉर्न ख़राब है, वोल्ट आ रहा है तो। अगर वोल्ट नहीं आ रहा है, आर्थिंग आ रहा है तो आपको वोल्ट चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले हॉर्न का स्विच में यहाँ बारह वोल्ट आ रहा है कि नहीं, उसके बाद जब पुश करने के बाद यहाँ बारह वोल्ट आ रहा है कि नहीं। अब जैसे कि यहाँ पे बारह वोल्ट आ रहा है, पुश करने के बाद यहाँ बारह वोल्ट नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब स्विच मेरा ख़राब है। स्विच को खोल के वॉश कीजिए, हो सके तो, अगर हो जाए तो, अगर नहीं हुआ तो हॉर्न का जो हैंडल बार स्विच होता है उसे चेंज कर दीजिए। तो दोस्तों ये सब प्रॉब्लम होता है स्विच का कारण ही। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो है, तो thank you very much, all the best.